हाय फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MPSUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MADHYA PRADESH DAILY CURRENT AFFAIRS की series65 के बारे में। और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे 8 SEPTEMBER 2020 के CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस के बारे में। 8 SEPTEMBER 2020 से CURRENT AFFAIRS के जितने भी क्वेश्चन बन सके हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि MADHYA PRADESH में जेल प्रहरी की वैकेंसी निकली हुई थी, इसके फॉर्म फिल हो चुके हैं। टेंटेटिव एग्जाम डेट 3 से 10 नवंबर है। अगर आप लोगों ने फॉर्म फिल किए हैं, एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप अपनी तैयारी को सर्वश्रेष्ठ बनाना चाहते हैं तो आप लोगों को सिंपली परीक्षा ऐप डाउनलोड करना होगा। परीक्षा ऐप पर टेस्ट सीरीज अवेलेबल है जेल प्रहरी की। आप वहाँ से परीक्षा ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप जेल प्रहरी की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं और उसमें कूपन कोड यूज़ करते हैं एम सक्सेस फोर्टी, तो इसमें आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको जेल प्रहरी की 20 फुल लेंथ टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम में, और प्राइस भी इफेक्टिव है। आप लोग टेस्ट सीरीज देख सकते हैं। ठीक है, आप लोग परीक्षा ऐप डाउनलोड कर लें और जाकर टेस्ट सीरीज देखें, उसमें हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल जाएगी आपको। और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है और सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, फॉर्म फिल किया है, तो आप लोग टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लें। टेस्ट सीरीज से आपकी तैयारी बेहतर होती है। ठीक है, और आपको मोबाइल स्क्रीन, कंप्यूटर स्क्रीन पर 2 घंटे अगर आप टेस्ट देते हैं, 2-3 घंटे, तो आपको हैबिट हो जाती है। ठीक है, ये किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्या पैटर्न रहता है, कितना टाइम कंज्यूम कर रहे हैं आप और कितने टाइम में आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। ठीक, तो इससे आपकी तैयारी अच्छी हो जाती है। और साथ में अगर आप सब इंजीनियर, जेल प्रहरी, MP police, MP SI, MP constable वगैरह की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इनकी भी टेस्ट सीरीज परीक्षा ऐप पर अवेलेबल है। आप लोग परीक्षा ऐप पर जाकर कोई भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, कूपन कोड यूज़ करते हैं अगर आप एम सक्सेस फोर्टी, सभी पर आपको 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, कुछ मॉक टेस्ट वगैरह भी अवेलेबल हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उनको भी पर डे लगा सकते हैं। यहाँ पर अब हम बात करेंगे आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में MADHYA PRADESH में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार माध्यमिक शिक्षा मंडल दूरदर्शन MADHYA PRADESH पर मासिम कक्षा का प्रसारण कौन सी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए किया जा रहा है, जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 है उसके अनुसार माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा दूरदर्शन MADHYA PRADESH पर मासिम कक्षा का प्रसारण किया जा रहा है। यह कक्षा 9 से कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए है। ठीक है, और ये आपको याद रखना है कि कौन से विद्यार्थियों के लिए नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार क्लासेस या मतलब कक्षाएं लगाई जा रही हैं। तो यहाँ पर है option number C right answer, कक्षा 9 से कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए दूरदर्शन MADHYA PRADESH पर मासिम कक्षा का प्रसारण किया जा रहा है, ठीक है। और यह नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार रहेगा और ये क्लासें सात सितंबर, ठीक है, सात सितंबर से दस सितंबर तक अभी लगाई जा रही हैं। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और इस शैक्षणिक कार्यक्रम में मासिम कक्षा में छात्रों की रुचि के अनुसार विषय से संबंधित ऑडियो तथा वीडियो सामग्री का उपयोग किया जाएगा और यह प्रसारण MADHYA PRADESH दूरदर्शन पर होगा, ठीक है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत सात सितंबर से माध्यमिक शिक्षा मंडल दूरदर्शन MADHYA PRADESH पर मासिम कक्षा का प्रसारण शुरू करने जा रहा है और कक्षा नौ से बारहवीं तक होने वाला यह प्रसारण प्रतिदिन तीन घंटे चलेगा, ठीक है। तो दूरदर्शन पर यह प्रसारण चलाया जाएगा। आगे हम बात करेंगे यहाँ पर सेकंड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में शिक्षक दिवस पर MADHYA PRADESH के किस जिले के शिक्षक संजय जैन को शिक्षक दिवस के अवसर पर दिगंबर जैन श्रेष्ठ शिक्षक सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया? यहाँ पर अगर हम बात करें कि MADHYA PRADESH के ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हुआ छतरपुर। MADHYA PRADESH के छतरपुर जिले के शिक्षक संजय जैन, इनका नाम आपको याद रखना है, को शिक्षक दिवस के अवसर पर दिगंबर जैन श्रेष्ठ शिक्षक सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है। और साथ में ही अभी इनको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भी शिक्षक दिवस पर राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया था, ठीक है। अगर हम इनकी बात करें संजय जैन की, तो राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान 2020 के लिए भी ये चयनित हैं, ठीक है। चयनित छतरपुर जिले के शिक्षक संजय जैन घोबारा को भारत वर्षीय दिगंबर जैन महासभा दिल्ली द्वारा शिक्षक दिवस के अवसर पर दिगंबर जैन श्रेष्ठ शिक्षक सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया। इस सम्मान हेतु शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले संपूर्ण देश के जैन शिक्षकों से ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे और जिसमें से कुल 101, ठीक है, 101 शिक्षकों का चयन किया गया है और जिसमें MADHYA PRADESH के छतरपुर जिले के संजय जैन का नाम चयनित किया गया है, ठीक है। और कार्यक्रम के सूत्रधार डॉक्टर निर्मल सेठी थे और संचालक संदीप जैन थे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि ये पूरे भारत देश में ये दिया जाता है जैन समाज द्वारा दिगंबर जैन श्रेष्ठ शिक्षक सम्मान, जितने भी जैन शिक्षक हैं, ठीक है, जैनियों में जो भी शिक्षक शिक्षा की फील्ड में कार्य करता है, शिक्षक हैं, ठीक है, उनको ये दिया जाता है। इसमें MADHYA PRADESH के छतरपुर जिले के संजय जैन का चयन भी हुआ है और संजय जैन को अभी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भी राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान में इनका चयन किया गया था और अभी इनको मतलब राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान 2020 से भी सम्मानित किया गया है। तो इनका नाम आपको याद रखना है।
नेक्स्ट हम यहाँ पर बात यहाँ पर हम बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन इकाई द्वारा, यहाँ पर आपको नोट कर लेना है, मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन इकाई द्वारा 6 सितंबर को द्वितीय ऑनलाइन कवि सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा सागर, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करें प्रथम प्रथम ऑनलाइन कवि सम्मेलन की, वह भी कहाँ हुआ था? सागर में ही, ठीक है। तो मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन इकाई द्वारा 6 सितंबर को द्वितीय ऑनलाइन कवि सम्मेलन आयोजित किया गया। मध्य प्रदेश के किस जिले से? तो मध्य प्रदेश के सागर जिले में मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन इकाई द्वारा द्वितीय ऑनलाइन कवि सम्मेलन आयोजित किया गया। आपको याद रखना है। और कब किया गया है द्वितीय ऑनलाइन कवि सम्मेलन आयोजित? तो 6 सितंबर को, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इसमें आ, मतलब इसकी अध्यक्षता किसने की है? तो कवयित्री डॉक्टर वर्षा सिंह ने। ये भी आप याद रख सकते हैं कि इसकी अध्यक्षता किसने की है, तो कवयित्री डॉक्टर बर्मा सिंह, सॉरी वर्षा सिंह, ठीक है, डॉक्टर वर्षा सिंह ने इसकी अध्यक्षता की है इस ऑनलाइन कवि सम्मेलन की। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन मनाया जाता है मध्य प्रदेश में। यहाँ पर हम अब बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने गौण खनिज खदानों के लीज धारकों को कितने प्रतिशत रोजगार प्रदेश के मूल निवासियों को देने की घोषणा की है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, 75% यानी कि 75%। हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने यह निर्णय लिया है कि अब 75% मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को रोजगार दिया जाएगा खनिज खदानों में, ठीक है। मध्य प्रदेश की खनिज खदानों में 75% रोजगार मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को दिया जाएगा। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग के लोगों के सामाजिक एवं शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रोत्साहित किए जाने का फैसला किसने किया है? अगर हम यहाँ पर बात करें ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, श्री राम खेलावन पटेल, ठीक है, Shri Ram Khelawan Patel, option number B हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है, श्री राम खेलावन पटेल। इन्होंने अभी हाल ही में पिछड़ा वर्ग के लोगों के सामाजिक एवं शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रोत्साहित किए जाने का फैसला किया है। और अगर हम बात करें श्री राम खेलावन पटेल जी की, तो ये पिछड़ा वर्ग कल्याण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के हैं। इनका नाम आप याद रखना है। और ये किस विभाग के मंत्री हैं? तो यह पिछड़ा वर्ग, मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग कल्याण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के हैं, ठीक है। इनका नाम और इनका मंत्री विभाग आपको याद रखना है।
और इन्होंने अभी ये फैसला किया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में MADHYA PRADESH के किस जिले की सत्तर वर्षीय बैगा आदिवासी पेंटिंग कलाकार श्रीमती जोधैया बाई का नाम जिला प्रशासन द्वारा पद्मश्री अवार्ड के लिए नामांकित किया गया है? अगर हम यहाँ पर बात करें कि MADHYA PRADESH के किस जिले की, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा उमरिया। ठीक है, MADHYA PRADESH के उमरिया जिले की है ये सत्तर वर्षीय बैगा आदिवासी हैं और ये बैगा आदिवासी पेंटिंग कलाकार हैं श्रीमती जोधैया बाई। इनका नाम आपको याद रखना है, MADHYA PRADESH के उमरिया जिले से हैं और अभी हाल ही में इनका नाम पद्मश्री अवार्ड के लिए MADHYA PRADESH सरकार द्वारा नामांकित किया गया है। ठीक है, आप इस फोटो क्लिप में भी देख सकते हैं, ये जोधाबाई जोधैया बाई हैं। ठीक है, और ये सत्तर वर्षीय हैं और ये इस टाइप की जो पेंटिंग होती हैं, बैगा आदिवासी पेंटिंग कलाकार हैं और ये इस टाइप की पेंटिंग्स वगैरह बनाती हैं। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सेवेंथ नंबर क्वेश्चन की। यहाँ पर है, हाल ही में MADHYA PRADESH मुख्यमंत्री ने नगरीय क्षेत्रों में प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री पर सेस कितने प्रतिशत कम करने का निर्णय लिया है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, दो प्रतिशत। अभी हाल ही में MADHYA PRADESH सरकार ने नगरीय क्षेत्रों में प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री पर सेस दो प्रतिशत कम करने का निर्णय लिया है। पहले यह तीन प्रतिशत सेस देना पड़ता था, ठीक है, प्रॉपर्टी खरीदी बिक्री पर, अब यह घटाकर एक प्रतिशत कर दिया है। इसमें दो प्रतिशत कमी करी है, जिससे अब प्रॉपर्टी नगरीय क्षेत्रों में प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री पर एक प्रतिशत, ठीक है, एक प्रतिशत सेस देना पड़ेगा। और यह सेस कब तक के लिए किया गया है लागू, तो यह इकतीस दिसंबर, ठीक है, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020, इकतीस दिसंबर 2020 तक के लिए सेस में दो प्रतिशत की कमी करी गई है। ठीक है, रियल एस्टेट में दो प्रतिशत की छूट से लोग आसानी से अपना मकान खरीद सकेंगे, इसलिए MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने यह निर्णय लिया है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश के नगरीय क्षेत्रों में प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री पर स्टाम्प ड्यूटी में कमी करने का निर्णय लिया है और उन्होंने मंत्रालय में कोविड नाइन्टीन की वजह से व्यापक पैमाने पर आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हुई हैं और उन्होंने कहा है कि रियल एस्टेट सेक्टर पर भी इसका प्रभाव पड़ा है, जिसके फलस्वरूप प्रॉपर्टी खरीदने बेचने के इच्छुक नागरिक भी विपरीत परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं। इसीलिए राज्य सरकार ने प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री पर स्टाम्प ड्यूटी, ठीक है, स्टाम्प ड्यूटी पर तीन प्रतिशत के स्थान पर अब एक प्रतिशत सेस का निर्णय लिया है। ठीक है, स्टाम्प ड्यूटी पर सेस लगता था जो अभी तक MADHYA PRADESH में तीन प्रतिशत था, और MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री ने अब इसको घटाकर दो प्रतिशत घटा दिया है, जिससे अब स्टाम्प ड्यूटी पर जो सेस लगता है वह एक प्रतिशत लगेगा। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और यह निर्णय कब तक यह योजना लागू रहेगी, तो यह छूट इकतीस दिसंबर 2020 तक लागू रहेगी। यहाँ पर हम बात करेंगे एट्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में MADHYA PRADESH के किस विभाग के मंत्री ने विभाग की समीक्षा बैठक में 5500 यानी कि 5500 करोड़ की माधव राव सिंधिया परियोजना के लिए सर्वे का काम शुरू करने की सैद्धांतिक मंजूरी दी है? अगर हम यहाँ पर बात करें, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, option number A Shri Tulsiram Silawat ji ने अभी हाल ही में विभाग की समीक्षा बैठक में 555 करोड़ की माधव राव सिंधिया परियोजना के लिए सर्वे का काम शुरू करने की सैद्धांतिक मंजूरी दी है। ठीक है, और यहाँ पर अगर हम बात करें कि तुलसीराम सिलावट जी कौन से विभाग के मंत्री हैं, तो यह MADHYA PRADESH में जल संसाधन विभाग के मंत्री हैं, यानी कि जल संसाधन मंत्री MADHYA PRADESH विभाग के हैं। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे स्टैटिक जीके के क्वेश्चन की। आज के स्टैटिक जीके के क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, सतखंडा महल किस जिले में है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक राइट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएँगे। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, MADHYA PRADESH की कौन सी नदी भारत की सबसे कम प्रदूषित नदी है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक राइट आंसर है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएँगे। ठीक है, अब हम बात करेंगे कल के क्वेश्चंस की, यानी कि 7 SEPTEMBER 2020 के क्वेश्चंस की। इनके सही उत्तर की बात अगर हम करते हैं तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन था, कुमार गंधर्व पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? अगर हम यहाँ पर बात करें कुमार गंधर्व पुरस्कार की, यह संगीत क्षेत्र से संबंधित है। सभी का यह आंसर सही था। ठीक है, कुमार गंधर्व MADHYA PRADESH के देवास जिले से एक संगीतकार थे। आपको याद रखना है कुमार गंधर्व कौन थे, तो MADHYA PRADESH के देवास, ठीक है, देवास जिले से एक संगीतकार थे जिनका निधन 1992 यानी कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ और कुमार गंधर्व पुरस्कार उन्हीं के नाम पर दिया जाता है। ठीक है, इतना आपको याद रखना है।
नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे भगोरिया लोक नृत्य MADHYA PRADESH की किस जनजाति से संबंधित है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, भील। भगोरिया लोक नृत्य भील जनजाति से संबंधित है। ठीक है, इस टाइप से दोनों क्वेश्चन के आंसर काफी लोगों के सही थे। ठीक है, आप लोग पर डे इसी टाइप के जो क्वेश्चन मैं देती हूँ आपको स्टैटिक जीके के, आप करते जाएं और ये भी CURRENT AFFAIRS के साथ, तो आपकी जो MP जीके का पोर्शन है ये पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, और आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक देते रहें। Thank you.